मुख्यमंत्री ladli bahana yojana दोबारा से प्रारंभ होने जा रही है, जिसका आवेदन आज से प्रारंभ होने का है। दोस्तों, मुख्यमंत्री ladli bahana yojana में अगर आप जो बहनें रह गई है उनके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी लेकर आया हूं। दोस्तों, वीडियो में अगर आप लास्ट तक बने रहेंगे तो ये समझ लीजिए कि आपकी पूरी टेंशन ही खत्म हो जाएगी। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, हर महीने मिलेंगे एक हज़ार रुपये। जो लाडली बहना रह गए हैं उनके लिए आवश्यक दस्तावेज क्या रहेंगे और कौन से दस्तावेज ना होने पर आप फॉर्म नहीं भर पाएंगे, ये सारी जानकारी इस वीडियो के द्वारा समझते हैं। तो दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि इस वीडियो को कहीं से भी स्किप बिल्कुल ना करें। जो बहना रह गई है उनके लिए मुख्यमंत्री जी ने फिर से एक सौगात दिया है कि अगर आप कोई बहना रह गई है तो उसमें आप वापस से आवेदन कर सकते हैं। जिन बहनों को अभी तक पेमेंट नहीं मिल पाया है वो बहनें भी आवेदन कर सकते हैं। किसी कारण से अगर दस्तावेज सत्यापन नहीं हुआ, ऐसा कुछ हुआ, ladli bahana yojana आवेदन 1 जुलाई से स्टार्ट होने का है। अब दूसरे चरण में उम्र को लेकर के एक बड़ा अपडेट आया है। उम्र हो गई है 21 वर्ष से 60 वर्ष तक की उम्र अब लाडली बहना की रहेगी। पहले चरण में 23 वर्ष से 60 वर्ष तक की उम्र रखी गई थी। दोस्तों, अगर ladli bahana yojana के फॉर्म में आप आवेदन करना चाहते हैं या इस योजना में हिस्सा लेना चाहते हैं तो ध्यान रखिएगा, डीबीटी आपका इनेबल होना चाहिए, बैंक खाता आपका आधार कार्ड से लिंक होना चाहिए, तभी आप इस योजना में लाभ ले सकेंगे। और इस आपको ये सुविधा करने के लिए, ये डीबीटी इनेबल करने के लिए आपको आपके निकटतम बैंक में, आपके ब्रांच में जाना पड़ेगा, वहीं से आपका डीबीटी इनेबल हो पाएगा। उसके लिए एक आवेदन रहता है, वो आवेदन जमा करना होगा। अब समझते हैं दूसरी बात, इसमें आपका समग्र आईडी का केवाईसी होना चाहिए। केवाईसी करने के लिए आप आवेदन कर सकते हैं, या तो ऑनलाइन से करवा सकते हैं या स्वयं भी कर सकते हैं, जिसके लिए पूरा वीडियो में मैं कंप्लीटली जानकारी भी बताऊंगा, आप स्वयं भी देख देख कर कर सकते हैं। अगर आपका समग्र आईडी केवाईसी है या नहीं है, इसकी जानकारी भी मैंने इसी वीडियो में पूरा कंप्लीट दिया है। आप चाहें तो आप आराम से जो है वीडियो देख करके खुद ही कर सकते हैं। मैंने कंप्लीट जानकारी उसमें बताई है, बगैर केवाईसी के आपका आवेदन स्वीकार नहीं किया जाएगा। कंप्लीट जानकारी मैंने इस वीडियो में दिया है। तो दोस्तों, सबसे पहले हम जानते हैं समग्र की जो ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर जाएंगे। केवाईसी की स्थिति जानेंगे सबसे पहले कि आपकी केवाईसी हो गई है या इसमें किसी प्रकार की कोई त्रुटि है। इसके बाद यहाँ पर केवाईसी का ऑप्शन भी दिया है, आप केवाईसी भी कर सकते हैं। वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक भी दे दूंगा, आप केवाईसी भी आसानी से कर पाएंगे। इसके बाद में हम जानते हैं, सबसे पहले हम जानते हैं कि केवाईसी की स्थिति क्या रहेगी, इस पर हम क्लिक करेंगे। इसके बाद में जानेंगे हम केवाईसी स्थिति जानने के लिए आप यहाँ पर आपकी जो है समग्र आईडी आपको इंटर करनी रहेगी, इंडिविजुअल आपको समग्र आईडी इंटर करनी रहेगी। ठीक है, यहाँ पर जैसे हम कैप्चा कोड डालेंगे, कैप्चा कोड डालने के बाद देखेंगे आप कि सबसे पहले खोजें, ये वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद देखेंगे आप आपकी समग्र आईडी और पूरी कंप्लीट डिटेल आपके सामने आ चुकी है दोस्तों। अब यहाँ पर आपको जानना है कि जितने भी आपके जो चेक बॉक्स पे लगे हुए हैं हाँ ही होना चाहिए। आपके जो भी आपने दिया है इसमें समग्र आईडी, मोबाइल नंबर सब अपडेट होना चाहिए, बैंक से आपका आधार कार्ड की स्थिति हाँ होनी चाहिए और सबसे इंपॉर्टेंट बात है आपकी डीबीटी एक्टिव होनी चाहिए और आपकी जो समग्र आईडी में आपका फ़ोटो उपलब्धता होना चाहिए। इसके बाद में हम आपको जो है आधार कार्ड से बैंक इनेबल है या नहीं किस प्रकार, गूगल पर हमें टाइप करना है U I D A I N P C I, ये वाला ऑप्शन हमें टाइप करने के बाद में जैसे हम इसको ओपन करते हैं यहाँ पर इस प्रकार की डिटेल आपके सामने दिखने लगेगी। यहाँ पर आपको आधार कार्ड नंबर आपका टाइप करना है, यह ऑप्शन आपके सामने दिख रहा है। आधार कार्ड नंबर जैसे टाइप करने के बाद में नीचे ऑप्शन दिया है कैप्चा कोड का, जैसे आप कैप्चा कोड टाइप करेंगे, कैप्चा कोड आपको जैसा दिया है वैसा आपको टाइप करना है। टाइप करने के बाद यहाँ पर ऑप्शन देगा सेंड ओटीपी का। जैसे ही सेंड ओटीपी का ऑप्शन आता है यहाँ आपको क्लिक करना है और इसके ऊपर जैसे क्लिक करते हैं आगे आपके सामने एक ओटीपी आपके ही मोबाइल पे आ जाएगी। जो आधार कार्ड से लिंक है उसी नंबर पे आपके पास एक ओटीपी आएगी। जैसे ये ओटीपी आ चुकी है, ओटीपी आने के बाद हम इसे इंटर करेंगे। इंटर करने के बाद देखिए सामने ऑप्शन रहेगा, सबमिट का ऑप्शन रहेगा। जैसे सबमिट के ऊपर आप क्लिक करते हो ठीक आपके सामने ये लिखा आएगा congratulation your Aadhaar mapping has been done. यहाँ पर आपका आधार नंबर दिखने लगेगा, ये वाला आपका आधार नंबर है। यहाँ पर ऑप्शन दिखाई देगा बैंक सीडिंग स्टेटस एक्टिव है और कब आपने एक्टिव करवाया था और आपके बैंक का नाम भी यहाँ पर दिखेगा, यानी कि आपने कौन सी बैंक से इसे लिंक करवाया है। दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि आने वाली नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। जय हिंद, जय भारत।